Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the view of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह आठ बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहाँ पे हम लोग इंडिया के लीडिंग न्यूज़पेपर है जो कि कवर करते हैं। हर एक न्यूज़पेपर के डिटेल में हम लोग डिस्कशन करते हैं कि क्या पास्ट में हुआ है, क्या प्रेजेंट में हुआ है, क्या फ्यूचर में होने की पॉसिबिलिटीज़ है। हर एक न्यूज़ को हम लोग देखते हैं जो कि आपके नॉलेज के लिए या फिर आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप इंडिया का कोई भी एग्जाम दे रहे हो तो शायद ही ऐसा कोई टॉपिक होगा जो कि हम लोग कवर नहीं करते होंगे। हम लोग आपके एग्जाम से रिलेटेड तो कवर करते ही हैं, लेकिन उससे कम से कम थर्टी फोर्टी परसेंट ज़्यादा चीज़ें और कवर करते हैं जो कि आपकी डे टू डे अंडरस्टैंडिंग के लिए, नॉलेज के लिए, आपके डिस्कशन के लिए इंपॉर्टेंट होती है। उम्मीद करता हूँ आर्ग्यूमेंट आप नहीं करते होंगे, डिस्कशन करते होंगे। जहाँ पे भी लगे आर्ग्यूमेंट हो रहा है, हाथ खींच लिया करो, टाइम खराब मत किया करो। ओके, चलिए, क्योंकि क्या होता है जब आप लोगों को ज़्यादा नॉलेज हो जाती है ना तो ज़्यादा आर्ग्यूमेंट के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, स्पेशली उन लोगों के साथ में जो बिल्कुल भी नहीं मानते। तो मनवाना नहीं है किसी को, अपनी बात रखनी है, उसके बाद टाटा बाय बाय करना है, ठीक है ना। ऑल राइट, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। और सबसे पहले जैसे कि आपको मालूम है, दिख ही रहा होगा सोलह दिसंबर है, तो ये सारे के सारे एग्जाम है। अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको ये सेशन रेगुलर देखना चाहिए। सबसे पहले प्रीवियस डे के क्वेश्चन करेंगे, आज का कोट ऑफ द डे देखेंगे, सारे न्यूज़पेपर देखेंगे, आज के दिन इतिहास में क्या हुआ, एक फन फैक्ट देखेंगे, कुछ आज वोकैबुलरी देखेंगे पांच द हिंदू में से, और साथ में लास्ट में पांच क्वेश्चन है जो कि कवर करेंगे। कल के क्वेश्चन देख लेते हैं। कल मैंने आपसे कैथरीन रसेल के बारे में पूछा था, ठीक है। कैथरीन रसेल के बारे में बात करें तो कैथरीन रसेल अभी रिसेंटली हेड बनाई गई है किसकी, यूनिसेफ की। तो आपका सी यहां पे बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट है यहाँ पे ब्राइट्स वेल के बारे में बात करेंगे। ब्राइट्स वेल दोस्तों उसको कौन सा स्टेटस है जो कि मिला हुआ है, तो उसको स्टेटस मिला हुआ है एंडेंजर्ड का। थर्ड है बर्ड फ्लू के केसेस कहां पे देखने को मिले, जहां पे दस हजार डक्स को मार दिया गया। तो ये दोस्तों कहां पे, केरला के अंदर है जो कि हुआ था। चलिए, which South American country recently approved a law allowing same sex marriage. Same sex marriage के अगर बारे में बात करें तो चिली आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होता है, ठीक है guys. Google most search personality in India in 2021, हमारे दोस्तों एकमात्र गोल्ड मेडलिस्ट जो कि रिसेंटली ओलंपिक में रहे नीरज चोपड़ा, उनको सबसे ज्यादा सर्च है जो कि किया गया। एक बच्चा बोल रहा है कि सर सॉरी कल ही मैंने आर्ग्यूमेंट किया। <laughs> अरे भाई ये सब मत किया करो, ये सब आपके और समझदार लोगों के काम नहीं होते हैं। देखो आप हमेशा ध्यान रखिए, बहुत ज्यादा वो बोलता है जिसको कुछ भी नहीं पता होता है ना। आपको बहुत कुछ पता है, आपको नॉलेज है, तो उसको सही जगह पे यूटिलाइज करो। समझ गए मेरे पास। सचिन सचिन नहीं होते अगर वो इंटरनेशनल नहीं खेल के सिर्फ गली में खेलते रहते तो। तो हमेशा आर्ग्यूमेंट करना is something like कि आप बस हमेशा उन्हीं चीज़ों में उलझे हुए हो। अपनी नॉलेज को सही डायरेक्शन में, सही जगह में, सही लोगों के बीच में काम में लो, ठीक है ना। आपके पास जॉब हो ना हो, आपके पास पैसा हो ना हो, आपके पास नॉलेज इतनी अच्छी है कि अगर आप 10 बड़े लोगों के अंदर जो कि आपसे बहुत ज़्यादा रिच होंगे, फेमस होंगे या फिर आपसे नॉलेजेबल होंगे या सक्सेसफुल होंगे, उनके बीच में बैठ के भी आप अच्छी बातें कर सकते हो, नॉलेजेबल बातें कर सकते हो, उनको टक्कर दे सकते हो। समझ गए? तो ये चीज़ अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो आपको वहाँ पे काम में लेनी है जहाँ पे आपकी नॉलेज की वैल्यू हो। समझ गए? रिक्शे वाले से या फिर अगर आप चलती रोड पे कहीं से भी लड़ाई करोगे, किसी से भी अगर ऑटो वाले से लड़ाई करोगे, तो क्या आप एक इंटरनेशनल फाइटर कभी बन सकता है? कभी इंटरनेशनल फाइटर हो वो कभी नहीं बन सकता। उसको अपना टेम्परमेंट वैसे रखना पड़ेगा कि वो इंटरनेशनल जाए और वहां पे बॉक्सिंग लड़े, देश के लिए मेडल लेके आए, तब उसकी नाम और पहचान होगा। समझ गए मेरी बात? तो कौन सी चीज कहां पर काम में लेनी है ये समझना आपके लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अगर आपको इंडिया में किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है तो आप बी एच यू टेन या भुवनेश टेन काम में ले सकते हैं, आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। UPSC, PCS, defence, banking, SSC 40 plus exam में कि मैं लेटेस्ट ऑफर और आपको टेन परसेंट ऑफ के लिए आपको काम में लेना है, ठीक है गाइज। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, गोल अपना सेलेक्ट करना है। यहाँ पे कोई सा भी एक गोल आपका यूपीएससी है, कोई आईआईटी है, कोई नीट है, कोई सीडीएस है, कोई bank का एग्जाम है, सेलेक्ट करिए, प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे बारह या चौबीस मंथ और बी एच यू टेन आपको यहाँ पे लगाना है, ठीक है गाइज। और स्पेशल क्लास होगी ग्यारह बजे आज, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और जीएस का फाउंडेशन बैच चल रहा है ssc कैटेगरी में, जो कि आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आप इसको ज्वाइन करके अपनी जीएस को ज़बरदस्त कर सकते हैं। और अगर आप जॉब कर रहे हैं, अगर आपको कोई फ्रेंड जॉब कर रहा है, तो प्लीज़ कोशिश करिए एक बच्चे को एजुकेट करने की पिज़्ज़ा की कॉस्ट पे एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन के through smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके, और आप यहाँ पे वॉलंटियर फॉर्म भी फिल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आज का कोट ऑफ द डे है, if you talk about it it's dream, if you envision it it's possible, but if you schedule it it's real. बिल्कुल सही बात बोली है। अगर आप सिर्फ बातें करते हो तो ठीक है, अच्छी बात है, मतलब आपका सपना होगा किसी चीज का बनने का। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आपने बोला कि मुझे एग्जाम क्रैक करना है, कोई भी एग्जाम ले लो, पीसीएस क्रैक करना है, तो आपने आपका वो सपना है। अगर आप उसको देख रहे हैं, अगर आप उसको एनविजन कर रहे हैं तो ये पॉसिबल है बिल्कुल, तभी आप देख पा रहे हैं उस चीज़ को। लेकिन अगर आपने अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दी है, शेड्यूल कर दी है, तो इसका मतलब आप रियल के अंदर है, जो कि अपने गोल के पास में जा रहे हैं। तो जो भी आप बनना चाहते हो, करना चाहते हो, उसको एक एक स्टेप आगे लेकर चले, उसको करने की कोशिश करें, तब चीज़ें अपने आप इंप्रूव होती है, ठीक है गाइज। आगे बात करते हैं द हिंदू के फ्रंट पेज पे। सब, सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है सेवेंटी सिक्स थाउजेंड करोड़ का, किसके लिए? सेमीकंडक्टर को बनाने को लेकर। सेमीकंडक्टर की प्रॉब्लम पूरी दुनिया में चल रही है, इस वजह से दोस्तों हर चीज का प्रोडक्शन कम हो रहा है।
इसी अपॉर्चुनिटी को देखते हुए मैंने कुछ टाइम पहले पढ़ाया था कि टाटा ने भी इन्वेस्ट करने के लिए बोला था, रिलायंस भी इन्वेस्ट करने के लिए बोल रहा है, और हमने भी दोस्तों यहाँ पे इनके ऊपर क्या दे दिया है, 76,000 करोड़ का बजट है जो कि दिया है इंसेंटिव के तौर पे, जो प्रोडक्शन करेगा उसको मदद मिलेगी। पर करेंगे इसके बारे में डिटेल में बात। यहाँ पे दोस्तों हमारे जो लोन सर्वाइवर थे, अभी आपको मालूम है ना, हमारे बिपिन रावत जी का जो चॉपर क्रैश हुआ था उसके अंदर एक ही हमारे ऑफिसर बचे हुए थे, कल उनके भी जो है वो मृत्यु के ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह जी, है ना। इसके अलावा यहाँ पे अपोजिशन के मिनिस्टर, ये मिनिस्टर है एक अजय मिश्रा जी, तो ये एक जर्नलिस्ट ने सवाल पूछा तो उसके ऊपर चिल्लाते हुए मिले। इसके अलावा यहाँ पे एक हिजबुल कमांडर का कमांडर था, उसको एनकाउंटर में मार दिया गया श्रीनगर के अंदर। और यहाँ पे दोस्तों एक इंडिपेंडेंट सिक्योरिटी रिसर्चर है, उसने बोला है कि आपका जो वोटर्स का डाटा है ना उसको सिक्योर करने के लिए बोला है। तो ये आपका पूरा का पूरा फ्रंट पेज है। हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है, हम लोग इस वाले न्यूज के बारे में बात करेंगे जो कि आपके लिए जरूरी है समझना, ठीक है। चलिए, तो कितने का बजट है? 76,000 करोड़ का बजट है सेमीकंडक्टर के मेकर्स के लिए। ओके गाइस, तो ये स्कीम लेके आए हैं ताकि बूस्ट कर सके हम लोग सेमीकंडक्टर डिस्प्ले की मैन्युफैक्चरिंग कंट्री के अंदर। टोटल अमाउंट जो अभी इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर को और साथ में सेमीकंडक्टर को जोड़ लिया जाए तो 2.3 लाख करोड़ रुपीस है जो कि अनाउंस किया गया है। ये कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम है जो कि डेवलपमेंट करने के लिए बोला गया है सेमीकंडक्टर डिस्प्ले का इकोसिस्टम कंट्री के अंदर, ताकि हम लोग इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम का डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग है जो कि यहाँ पे कर सके। ठीक है गाइज, हम लोग इंसेंटिव दे रहे हैं, हम लोग बोल रहे हैं कि अगर आप लोग इंडिया के अंदर मान लो 10 डिस्प्ले अगर आप स्क्रीन बना रहे हो, ये ले लो आप, ये स्क्रीन ले लो, तो मैंने ये बोला कि एक काम करो आप 15 बनाओ, मैं आपको इंसेंटिव दे दूंगा 10% की जो भी आपकी कॉस्टिंग आएगी उसका छूट दे दूंगा, समझ गए, आपको वापस दे दूंगा पैसे। तो क्या होगा, जैसे मैं अभी 10 बना रहा हूं तो मैं कोशिश करूंगा इसको 15 बना लूं ताकि मुझे इंसेंटिव मिल जाए सरकार की तरफ से। तो ये जो पूरा पैकेज है ना, ये इंसेंटिव वाला पैकेज की घोषणा करी गई है, समझ गए, मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाने के लिए। ठीक है गाइज, चलिए, और 50% प्रोजेक्ट का कॉस्ट होगा फैब्रिकेशन यूनिट के लिए लगाया जाएगा। देखो यूएस फर्म जो है ना 47% ग्लोबल सेमीकंडक्टर सेल है जो कि उन्होंने 2020 के अंदर किया है। जापान का, साउथ कोरिया का इस, इसके अंदर सेमीकंडक्टर में डोमिनेंस हुआ करता था, लेकिन कोविड ने वहां पे पूरी इंडस्ट्री जो है वो शटर डाउन कर दी है। इतनी डिमांड थी, शुरू में तो डिमांड कम हो गई, फिर उनकी सप्लाई कम हो गई, तो सेमीकंडक्टर की पूरी दुनिया में प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। जापान की इंडस्ट्री को दोस्तों टेक ओवर कर लिया यूएस ने। साउथ अफ्रीका का, साउथ कोरिया का शेयर भी इंक्रीज हुआ है, तो आप देख सकते हैं चाइना का दुनिया में 5% है सेमीकंडक्टर में, ताइवान का 7%, ईयू का 10% है, यूरोपियन यूनियन, जापान का 10% और कोरिया 20% और यूएसए ने दोस्तों इस मौके का पूरा फायदा उठाया 47%। हम लोग इस पिक्चर के अंदर दोस्तों कहीं पर भी नहीं है, समझ गए। ये 1990 से बताया जा रहा है कि किस तरीके से शेयर चेंज होते जा रहा है। पहले चाइना 2005 तक चाइना यूरोपियन, पहले देखो ताइवान करता था, फिर यूरोपियन यूनियन, फिर चाइना, जापान ने काफी साल, अभी 2020 आते आते कोरिया और यूएसए इस पे सबसे आगे है जो कि निकल गए हैं। देखो होता क्या है कि सेमीकंडक्टर जो है ना वो हमें चाहिए होता है कोई भी चिप बनाने के लिए। सेमीकंडक्टर चिप्स आपके मोबाइल हो, आपके टीवी हो, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम हो, सब जगह पे सेमीकंडक्टर चिप्स है जो कि चाहिए होती है। आईसी के अंदर ये सारे के सारी चिप है जो कि लगाई जाती है, फिर आपका इंटीग्रेटेड सर्किट बनता है, उसको आप किसी भी डिस्प्ले में किसी भी सामान में लगाते हो, फिर वो बॉडी काम करती है। समझ गए? तो सेमीकंडक्टर मटेरियल होते हैं जो कि जिनकी कंडक्टिविटी कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में होती है। समझ गए? कंडक्टर आपके जनरली मेटल होते हैं, इंसुलेटर आपके सेरेमिक या नॉन मेटल ज्यादातर देखने को मिलते हैं, और ये सेमीकंडक्टर दोनों के बीच में होते हैं। समझ गए? Semiconductor can be a pure element जैसे कि सिलिकॉन, जर्मेनियम, ओके, या फिर गैलियम आर्सेनाइट हो सकता है, कैडमियम हो सकते हैं, कुछ कंपाउंड भी जो है वो हो सकते हैं। तो आपसे पेपर में डायरेक्टली सवाल भी पूछते हैं कि बताइए सेमीकंडक्टर्स क्या होते हैं, तो ये प्योर एलिमेंट भी हो सकते हैं जैसे कि सिलिकॉन है, ठीक है, जर्मेनियम है, या फिर कंपाउंड भी हो सकते हैं। ठीक है गाइस, कंडक्टिविटी की बात करें तो दोनों के बीच में जो है ये होता है आपके, ठीक है, कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में। कंडक्टिविटी का मतलब होता है कि कितनी हीट है जो कि आप पास कर सकते हो, इलेक्ट्रिक चार्ज पास कर सकते हो किसी भी मटेरियल के अंदर से, उसको कंडक्टिविटी कहते हैं। समझ गए? ये हिंदी में भी है। चलिए तो देखिए कंडक्टर्स क्या होते हैं, जहां पे इजीली इलेक्ट्रिकल करंट है जो कि पास हो जाता है। सेमीकंडक्टर के अंदर बीच का काम होता है, इंसुलेटर के अंदर वो अलाउ नहीं करता पास करने के लिए। ठीक है गाइस, इस सेमी कंडक्टर्स के पास में एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं आउटरमोस्ट ऑर्बिट में, अगर आपने फिजिक्स पढ़ी है तो इसके अंदर आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं आउटरमोस्ट में, तो ये शेयर करता है। ये मेटेलिक बॉन्डिंग होती है कंडक्टर्स में, वैलेंस और कंडक्टर बॉन्ड्स जो है वो ओवरलैपिंग होती है। रेसिस्टेंस इसमें बहुत ही कम होता है, पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट देखने को मिलता है। कॉपर एल्यूमिनियम इसके एग्जांपल है, किसके? आपके कंडक्टर के। वैसे इंसुलेटर की बात करें तो आयनिक बॉन्डिंग होती है इसके अंदर, रेसिस्टेंस बहुत ज्यादा होता है, इसी वजह से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं हो पाती है। नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है, जैसे कि माइका है, पेपर है, ये सब चीजें हैं। समझ गए? सेमीकंडक्टर दोनों के बीच की प्रॉपर्टी होती है। नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट होगा, रेसिस्टेंस भी हाई होगा, सिलिकॉन इसका एग्जाम्पल है। और यहाँ पे कोवलेंट बॉन्डिंग आपको देखने को मिलती है, पेपर में पूछते हैं। यहाँ पे मेटेलिक बॉन्डिंग है, यहाँ पे कोवलेंट है और यहाँ पे आयनिक बॉन्डिंग है। यहाँ पे एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे चार है और यहाँ पे आठ है। समझ गए? तो ये सारे के सारे डिफरेंसेस है, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है गाइस, चलिए आगे बात करते हैं। ये देख सकते हो इलेक्ट्रॉनिक पार्ट और कंपोनेंट 40% जो आज कॉस्ट लगती है ना दोस्तों किसी भी इंजन कार के अंदर, तो वो आपके इलेक्ट्रॉनिक पार्ट की कॉस्टिंग होती है, 40% कॉस्टिंग। एक जमाने में 20% कॉस्टिंग हुआ करती थी, अभी 40% तो सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक आइटम की कॉस्टिंग है किसी भी गाड़ी के अंदर। तो सोचिए कितना इंपॉर्टेंट है जो कि सेमीकंडक्टर बिजनेस है जो कि आज के जमाने में बन गया है। अब इसके कारण क्या है शॉर्टेज होने के? एक तो लॉकडाउन, ऊपर से कंजप्शन बढ़ गया, प्रोडक्शन कम हो गया, सप्लाई कम हो गई, ये कुछ कारण है जिसकी वजह से सेमीकंडक्टर को की रेट बढ़ गई। हमारे यहाँ पे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, अगर आप अभी गाड़ी बुक कराने जाओगे ना तो आपको बोलेगा 2 महीने बाद लेना, 3 महीने बाद लेना, 4 महीने बाद लेना। क्यों? क्योंकि गाड़ी की इतनी सप्लाई नहीं हो पा रही है, सेमीकंडक्टर की प्रॉब्लम है, समझ गए। तो हमारे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री भी इतनी आगे नहीं बढ़ पा रही है। इससे पहले सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए भी 48,000 करोड़ रुपए की घोषणा करी थी पीएलआई स्कीम के तहत, समझ गए मेरी बात, ध्यान रखिएगा, ठीक है। हमारे यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉनिक मार्केट है वो बहुत ही बड़ा है। ऐसा माना जाता है कि 400 बिलियन डॉलर का है 2023-24 तक। अगर हमारा इंडियन इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर देखा जाए तो हर घर में आपको इलेक्ट्रॉनिक सामान मिलेंगे। आज के टाइम पे चारों तरफ हम लोग इलेक्ट्रॉनिक सामान से घिरे हुए हैं, ठीक है गाइस। डोमेस्टिक प्रोडक्शन 29 बिलियन डॉलर था 14-15 में, अभी 70 बिलियन डॉलर है जो कि हो गया है। अब आप बोलोगे सर इसमें प्रोडक्शन तो हो रहा है लेकिन फिर भी नौकरियां क्यों नहीं बढ़ रही है? क्यों नौकरियां नहीं बढ़ रही है? क्योंकि हम लोग असेंबलिंग ज्यादा कर रहे हैं, प्रोडक्शन नहीं कर रहे। मतलब रॉ मटेरियल हम लोग यहां से नहीं होता। 10 अगर आइटम किसी भी चीज को बनाने के लिए चाहिए तो 9 हम लोग 7-8 तो इंपोर्ट करवा रहे हैं उसमें से, समझ गए। ये एक प्रॉब्लम है। हमें यहाँ पे खुद के चीजों को प्रोड्यूस करना, साइंस एंड टेक्नोलॉजी यूज करना, इनोवेशन करना, तब जाके हम लोग यहाँ पे प्रॉपर तरीके से मैन्युफैक्चरिंग है जो कि कर पाएंगे, ठीक है गाइज। यहाँ पे आप देख सकते हैं मिसिंग प्रॉफिट, जिसकी वजह से हम लोग प्रॉफिट भी बिल्डअप नहीं कर पा रहे हैं। ओके, चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर 8। दोस्तों यहाँ पे जो हम लोग बात करेंगे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो हम लोग बात करेंगे जो न्यूज है, बिल्कुल ये वाली न्यूज इंपॉर्टेंट है। 5 साल के लिए दोस्तों पीएमकेएसवाई कृषि संचय योजना का एक्सटेंशन है जो कि कर दिया गया है। कैबिनेट ने दोस्तों एक अप्रूवल दिया है to extend its umbrella scheme for irrigation. Okay guys, water supply, ground water, watershed development, आपको मालूम है कि इरिगेशन को बढ़ावा देने के लिए योजना लॉन्च करी गई थी ताकि आप ग्राउंड वाटर को सप्लाई हो गई, वाटर की सप्लाई हो गई, प्रोजेक्ट्स हो गए, डैम हो गए आपके छोटे छोटे, इन सबको हम लोग इंप्रोवाइज करें, आगे बढ़ाएं, ठीक है गाइज। तो इसमें बोला गया है कि हमने कई सारे इरिगेशन प्रोजेक्ट लॉन्च किए थे, 50% पूरे कर दिए, 50% बच गए। 2015 में इस योजना की शुरुआत करी गई थी प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की। जल शक्ति मंत्री जो है गजेंद्र सिंह शेखावत जी, उनके द्वारा यह बात बोली गई है। 2026 तक का इसका एक्सटेंशन है जो कि कर दिया गया है। बजट इसमें दोस्तों 93,000 करोड़ का रखा गया है और बोला गया था कि 22 लाख फार्मर को बेनिफिट मिलेगा।
ठीक है, चलिए इसमें से 99 प्रोजेक्ट आइडेंटिफाई किए थे 2015-16 में, जिसमें से इनके द्वारा बोला गया कि 50% हो गए हैं, 50% पेंडिंग है। ठीक है गाइस, यहाँ पे क्या था कि स्टेट और सेंटर का जो रेशियो था पैसे का वो था 75-25%, और जो माउंटेन वाले राज्य हैं उनका था 90-10%। ये पेपर में पूछते हैं, ध्यान रखिएगा। ऑब्जेक्टिव ये था कि इरिगेशन को आगे बढ़ाया जा सके। ठीक है, चलिए इसी के अंदर दो तीन योजनाओं में एक इंपॉर्टेंट योजना थी हर खेत को पानी, यानी कि हर खेत को पानी है जो कि मिले, ये योजना भी थी इसके अंदर। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा, पूछेंगे कि कौन सी योजना के तहत इसको लॉन्च किया गया था, तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। ओके, चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर 9। यहाँ पे बात करेंगे ये वाली न्यूज के बारे में, दुर्गा पूजा के बारे में, और तो कुछ यहाँ पे खास इंपॉर्टेंट नहीं है, और बांग्लादेश के बारे में बात करेंगे। ठीक है, चलिए ये कोनी से कोनी जो टकराने का गेम हो रहा है ये कोविड की वजह से हो रहा है। <laughs> ठीक है, चलिए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों बांग्लादेश काउंटर पार्ट अब्दुल हमीद जी है जो कि वहां के प्रेसिडेंट है, यहाँ के हमारे रामनाथ कोविंद जी है। तो रामनाथ कोविंद जी दोस्तों अभी 50वीं इंडिपेंडेंस का जो सेलिब्रेशन हो रहा है बांग्लादेश में, तो वहां पे इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव बन के जाने वाले हैं, और वहां पे दोस्तों इनॉग्रेट करेंगे एक फेमस हिंदू टेम्पल जो कि पाकिस्तान फोर्सेस के द्वारा 1971 वॉर के टाइम पे डिस्ट्रॉय कर दिया गया था। पाकिस्तान ने एक ऑपरेशन किया था सर्च लाइट नाम से 1971 में, जिसमें बांग्लादेश के जो बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल लोग थे, जो जर्नलिस्ट लोग थे, जो इंडियन आर्मी को सपोर्ट कर रहे थे, है ना, वहां के लोकल लीडर्स थे, उन सबको सर्च करके उनको मारने की कोशिश कर रहे थे। कई सारे लोग एक टेम्पल में उन्होंने पनाह ली थी, 1000 लोगों ने, जिसमें बहुत सारे बांग्लादेश के भी लोग थे, इंडिया के भी लोग थे, उन सबको मार दिया गया था पाकिस्तानी सेना के द्वारा और वो टेम्पल डिस्ट्रॉय किया गया था। तो फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन, ओके, उन्होंने बोला है कि ढाका के अंदर दोस्तों रामनाथ कोविंद जी वाइड डिस्कशन करेंगे बांग्लादेश के में, 3 दिन की विजिट है और साथ में इस टेम्पल को भी वहां पे इनॉग्रेट करेंगे। ये जो टेम्पल है इसका नाम है श्री रंपा काली टेम्पल, श्री रम, रमना काली टेम्पल। ये टेम्पल को दोस्तों वापस से हमने बनाने में मदद करी है बांग्लादेश की, और इसको वापस से ये जो है काफी पुराना है, मतलब काफी पुराना टेम्पल है, तो इसको वापस से इनॉग्रेट है जो कि यहाँ पे करने वाले हैं। ठीक है गाइस, चलिए रेनोवेट करके है जो कि इसको ओपन किया जा रहा है। ठीक है, आप देख सकते हैं श्री रम्मा काली टेम्पल जो है ये ढाका के अंदर है। कहां पर है? ढाका में। ओके, और मुगल एम्पायर के टाइम पर है जो कि टेम्पल बना था। यहाँ पे मुगल लिखा हुआ है, मैं वापस से लिख देता हूं, मुगल एम्पायर के टाइम पे ये टेम्पल है जो कि बना था। ओके, और काली माता को ये डेडिकेटेड है। ठीक है गाइज, चलिए और ठीक है, बाकी तो दो सवा दो एकड़ का ये टेम्पल है, है ना, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए, तो आप देख सकते हैं ये टेम्पल को जो स्टार्टिंग के अंदर जो बाद में लोगों ने जब पता लगा इस टेम्पल के बारे में, वो पता लगा था राजेंद्र नारायण जो थे उनकी वाइफ थी रानी देवी। ओके, तो उनके द्वारा इसको डेवलप है जो कि किया गया था, है ना। रानी देवी थी वाइफ ऑफ राजेंद्र नारायण जो कि यहाँ पे रहा करते थे, तो उनके द्वारा इसको टेम्पल को थोड़ा डेवलप है जो कि किया गया। बाकी टेम्पल दोस्तों 300-400 साल पुराना है जो कि माना जाता है। ओके गाइज, इससे पहले दोस्तों कुछ टाइम पहले एक और टेम्पल था यहाँ पे, श्री श्री जोकाली माता टेम्पल। ये भी बांग्लादेश का one of the oldest temple माना जाता है, 300 साल पुराना है। 18वीं सदी के अंदर दयाराम रॉय के द्वारा इसको बनाया गया था। इस टेम्पल को भी दोस्तों 2016 के अंदर रेनोवेट है जो कि करवाया गया था बांग्लादेश के द्वारा। ठीक है गाइज, तो ये भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। ओके, चलिए आगे बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों द हिंदू के बारे में। द हिंदू ग्रुप की जो चेयरपर्सन है उनका नाम है मालिनी। मालिनी को दोस्तों कोलंबिया जर्नलिज्म स्कूल अवार्ड है जो कि दिया गया है। ओके, जिस तरीके से डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन ये लोग लेके आए हैं, प्रमोट किया है, उसको लेकर इस अवार्ड से सम्मानित है जो कि कोलंबिया जर्नलिज्म स्कूल के द्वारा इनको दिया गया है। ठीक है गाइस, ध्यान रखिएगा, है ना, इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा द हिंदू के बहुत सारे पब्लिकेशंस आते हैं ना, one of the best newspaper India में नहीं, अक्रॉस द ग्लोब भी अगर आप निकालोगे दुनिया के दस, पंद्रह अगर टॉप न्यूज़पेपर निकालोगे, 10 में तो नहीं, लेकिन हाँ 15 के अंदर द हिंदू आपको देखने को मिलता है। ठीक है, यहाँ पे द हिंदू तो है ही, द हिंदू बिजनेस लाइन। स्कूल के अंदर स्पोर्ट्स स्टार पढ़ते होंगे ना आप लोग, तो वो भी इन्हीं का ही है मतलब, है ना। स्पोर्ट्स स्टार के बीच में एक, एक बहुत बड़ा पोस्टर भी आया करता था, हर थर्सडे को आया करती थी आई गेस। तो स्कूल में ऐसा होता था कि जैसे ही थर्सडे को स्पोर्ट्स स्टार आती थी स्कूल की लाइब्रेरी के अंदर, तो मेरी क्लास में सबसे पहले जो है कौन जाएगा वॉशरूम, उसको लेकर होड़ मच जाया करती थी, क्योंकि जो सबसे पहले जाएगा वही लाइब्रेरी जाएगा और वही पोस्टर निकाल के लेके आएगा। ओके, तो मैंने भी कम से कम 8-10 पोस्टर जो कि चोरी करे स्कूल की लाइब्रेरी के अंदर से, उस किताब के अंदर से। और सबसे बड़ा मूवमेंट तो उसमें यह था, मुझे माइकल जॉर्डन का और एक शेन वॉर्न का एक बहुत अच्छा पोस्टर था, वो मिल गया था, वो मैं अपने रूम में लगाया करता था। मतलब इतने पैसे होते नहीं थे कि पोस्टर बाहर से खरीदे, बाहर से खरीदना तो बहुत ही बड़ी प्रिविलेज थी। तो एक ही जगह थी जहाँ पे पोस्टर मिल सकते थे, वो थी स्पोर्ट्स स्टार। <laughs> ठीक है, चलिए, तो काफ़ी सारे पोस्टर इकट्ठे करे हुए थे। चलो ठीक है, तो ये बहुत सारे पब्लिकेशन है द हिंदू के जो कि आते रहते हैं, तो उसी के यहाँ पे जानकारी दी गई है। और ठीक है, 1870, 1878 का न्यूज़पेपर है। टाइम्स ऑफ इंडिया और भी पुराना है वैसे, लेकिन वो कमर्शियल न्यूज़पेपर है और जर्नलिज्म के लिए द हिंदू काफी फेमस है। आगे बात करते हैं दुर्गा पूजा को लेकर। आपको मालूम है दोस्तों, हमारे देश में one of the biggest festival है जो कि दुर्गा पूजा माना जाता है, और इसीलिए दोस्तों इसको इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज टैग में भी यूनेस्को के द्वारा दोस्तों फाइनली इंक्लूड कर दिया गया है। ठीक है गाइस, बंगाल में नहीं पूरे देश में मनाया जाता है फेस्टिवल। इंटरनेशनल रिकग्नाइजेशन दोस्तों इस फेस्टिवल को ऑलरेडी मिली हुई है, इसीलिए यूनेस्को के रिप्रेजेंटेटिव ने इसको intangible culture heritage of humanity के अंदर है जो कि इसको इंक्लूड किया है। ओके गाइस, ठीक है, चलिए, और ऐसा नहीं है मतलब this is the first one, और भी हमारे कई सारे फेस्टिवल्स हैं जो कि यूनेस्को की list of intangible culture heritage में इंक्लूडेड है। आप देख सकते हैं अगर कोई भी ऐसा कल्चर होता है जो बहुत ही डाइवर्सिफाई होता है, जो लोगों को एक करता है, पीस एंड प्रोस्पेरिटी को बढ़ाता है, लोग उसको एंजॉय करते हैं, ओके, उन चीजों को ये क्या करते हैं, इंक्लूड करते हैं इंटेंजिबल लिस्ट में। 2008 के अंदर इसकी शुरुआत है जो कि करी गई थी दोस्तों। ओके गाइज, चलिए आप देख सकते हैं अभी तक हमारे 13 ऐसे चीजें हैं जिसको इंक्लूड किया गया था, अभी एक और मिला के कितनी 14 हो गई है, जिसमें हमारे वैदिक जो मंत्र होते हैं ना वो पढ़ते हैं वो हो गए, बुद्धिज्म के मंत्र हो गए, इसके अलावा रामलीला हो गई, कुटियाट्टम हो गया, संस्कृत का थिएटर है, एक हमारे हिमालयाज के अंदर रमनम करके रिलीजन फेस्टिवल है वो है, है ना, मुथी येटू, कालबेलिया डांस है राजस्थान के, चाउ डांस हो गए, संक्रीताना हो गया, इसके अलावा पंजाब का हो गया, योगा हो गया, नवरोज फेस्टिवल हो गया पर्शियन, कुंभ मेला हो गया, ठीक है, बुद्धिस्ट चैंटिंग हो गई लद्दाख के अंदर, ये सारे इसके अंदर इंक्लूड है जो कि हमने कर रखे हैं। समझ गए मेरी बात। यूनेस्को की बात करें तो United Nation Educational Scientific and Cultural Organization है, तीनों चीजों को प्रमोट करके आगे बढ़ने के लिए बोलती है, इंटरनेशनल पीस क्रिएट करने की बात करती है। Okay guys, sustainable development goal को अचीव करने को कंट्रीब्यूट करती है एजेंडा 2030 को लेकर। 2015 के अंदर इसको अडॉप्ट किया गया था। 193 कंट्रीज इसके मेंबर है दोस्तों, 11 एसोसिएट मेंबर है, मतलब कंट्रीज नहीं बोलूंगा मैं, है ना, मेंबर्स हैं इसके। ओके, कई सारे ऑर्गेनाइजेशन एक देश में दो भी होती है, और हमने कई सारे ऐसे भी देश मेंबर्स हैं जो कि कंट्री रिकॉग्नाइज नहीं है लेकिन फिर भी यूनेस्को के मेंबर है, तो मेंबर बोलना ज्यादा बेटर होता है, कंट्री नहीं बोल सकते हम लोग, ठीक है। चलिए, यूनेस्को 1946 में हमने भी ज्वाइन किया। यूएसए और इसराइल ने यूनेस्को से दोस्तों क्विट कर दिया 2019 में ट्रंप के टाइम पे, ठीक है गाइस। हेडक्वार्टर कहां पर है? पेरिस के अंदर है। चलिए, इसी के द्वारा नेटवर्क ऑफ क्रिएटिव सिटीज भी दोस्तों लिस्ट जारी होती है, क्रिएटिव सिटीज में भी इंक्लूड करता है यूनेस्को। 2004 में इसको बनाया गया था। इसके अंदर 7 कैटेगरीज होती है। इस कैटेगरी में अगर कोई भी सिटी बहुत फेमस होती है ना तो क्या होता है, उसको इंक्लूड कर लिया जाता है, फिर यूनेस्को उसका ध्यान रखता है उस कैटेगरी का। हमारे यहाँ पे 6 सिटीज को हमने इंक्लूड किया हुआ है। हैदराबाद है खाने पीने में, मुंबई फिल्मों में, चेन्नई म्यूजिक में, जयपुर क्राफ्ट में, वाराणसी भी म्यूजिक में, और अभी रिसेंटली श्रीनगर को भी ऐड किया गया है क्राफ्ट एंड फोक आर्ट के अंदर। समझ गए? तो 6 आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है गाइस। चलो आगे बात करते हैं, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। पेज नंबर 11 की तरफ चलते हैं। यहाँ पे जो हम लोग बात करेंगे यूएस टेस्ट के बारे में बात करेंगे। उन्होंने दोस्तों एक लेजर वेपन है जो कि टेस्ट किया है वेस्ट एशिया के अंदर, इसके बारे में बात करेंगे। और इसके अलावा तो कुछ और यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए देखिए, यूएस की नेवी ने रिसेंटली पता है क्या किया है वेडनेसडे को, एक लेजर वेपन की टेस्टिंग करी है और एक फ्लोटिंग टारगेट जो है ना वो वेस्ट एशिया के अंदर उड़ा दिया। एक टारगेट था फ्लोटिंग का, तो लेजर वेपन यूज करके उसको उड़ा दिया है। ठीक है गाइस, इसको यूज किया जाएगा बोट जो है कई सारे जिसके ऊपर ड्रोन बोट्स हैं जो कि हूती रिबेलियन के द्वारा यमन के आसपास के एरिया में जो रेड सी वाला एरिया है ना वहां पे लगा रखी है, उससे काउंटर करने के लिए। समझने की कोशिश करें, एक तरफ तो यूएसए ने क्या किया है, लेजर वेपन का टेस्टिंग करी है, किसके खिलाफ कर रहे हैं, यमन जो है ना, यमन। ओके, पहले मैं यमन क्राइसिस के बारे में बताता हूं थोड़ा सा आपको, ऐसे समझ में नहीं आएगा, थोड़ा सा यमन के बारे में पढ़ाता हूं मैं आपको, फिर थोड़ा सा ज्यादा समझ आएगा। देखो क्या बात है कि यमन भी है ना, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है यमन के अंदर, यमन क्राइसिस भी बहुत बड़े हैं अपने आप में। ओके, टू थर्ड लोग यहाँ पे जो जनता है ना वो भुखमरी से मर रही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दोस्तों दो ग्रुप के बीच में लड़ाई हो रही है। एक तो है हैदी ग्रुप, हैदी यहाँ के लीडर है और यहाँ की गवर्नमेंट हुआ करती थी। ओके, इसी के अपोजिशन में यहाँ पे एक हूती रिबेलियन है, हूती रिबेलियन ये एक रिबेलियन ग्रुप है, ये एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन यूएस के द्वारा बताई गई है। समझ गए मेरी बात? अब ये जैसे कि तालिबान और अफगानिस्तान गवर्नमेंट थी ना, वैसे ही यमन के अंदर भी हूती रिबेलियन और हैदी गवर्नमेंट है। हैदी गवर्नमेंट को सपोर्ट करती है सऊदी अरेबिया कि चलो ठीक है हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं पीछे से। ओके, तो काफी सालों तक तक तो हैदी गवर्नमेंट थी, लेकिन कुछ टाइम पहले क्या हुआ था, पंद्रह के टाइम पे हुती रिबेलियन ने जो सना नाम की जो इनकी कैपिटल है उसके ऊपर कब्जा कर लिया था। फिर एकदम से सऊदी अरेबिया ने अपने सेना भेजी, फिर इनको वापस से निकाला। अभी भी राइट now जो है ना वो ये लोग ज्यादा कंट्रोल वाली पोजीशन के ऊपर है, ये लोग ज्यादा कंट्रोल वाली पोजीशन पर है। अब आप बोलोगे सर इनको किसने जो है वो सपोर्ट किया हुआ है हुती रिबेलियन को, तो इनको जो सपोर्ट किया हुआ है वो किया हुआ है ईरान ने। तो एक तरीके से ये एक तरीके से एक वॉर जो है ये सऊदी और ईरान के बीच में है, जो कि इनडायरेक्टली हैदी और हूती के बीच में है, और कहां पर है, यमन के अंदर है। अब ट्रंप भाई साहब की प्रॉब्लम क्या थी कि ट्रंप आपको मालूम ही है, है ना, लड़ाई वड़ाई के अंदर तो आगे थे ही, तो उन्होंने क्या किया, सऊदी अरेबिया को सपोर्ट कर दिया। जबकि यूएस की कांग्रेस ने बोला था कि देखो हमें कोई लेना देना नहीं है इनकी लड़ाई के बीच में, तो उनकी पार्लियामेंट ने मना कर दिया था बिल पास करने से, लेकिन वीटो पावर काम में ली ट्रंप ने और क्या किया, यूएसए को इस वॉर के अंदर लगा दिया। समझ गए? अब यूएसए सऊदी को सपोर्ट करने में लग रहा है, और अभी रिसेंटली जो है यहाँ पे सऊदी को यूएस जब बाइडेन गवर्नमेंट आई तो उन्होंने क्या किया, पूरा सपोर्ट अपना हटा लिया, सपोर्ट पूरा का पूरा हटा लिया, समझ गए। लेकिन बस अपना जो रेड सी वाला एरिया है वहां पे यूएसए डोमिनेंट चाहता है, इसलिए उसने कुछ अपने शिप है जो कि वहां पे अभी भी लगा रखी है। उम्मीद करता हूं ये पूरा मुद्दा आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है गाइस, चलिए तो यहाँ पे रेड सी वाला एरिया में हुती रिबेलियन के खिलाफ ये टेस्टिंग है जो कि यूएसए के द्वारा करी गई है। यूएसएस पोर्टलैंड टेस्ट फायर है, ये एक लेजर वेपन सिस्टम है जो कि डेमोन्स्ट्रेट किया गया है गल्फ ऑफ अडीन वाले एरिया के अंदर। गल्फ ऑफ अडीन वाला जो एरिया है दोस्तों वो कौन सा एरिया है, ये देखो ये वाला एरिया है, तो यहां पर ये टेस्टिंग है जो कि करी है। और यमन ये रहा, ये सना है, और यहाँ पे ये लोग अपनी शिप है, बोट है जो कि हूती रिबेलियन लेके घूम रहे हैं। और आपको मालूम है रेड सी दोस्तों पूरी दुनिया में बहुत ही इंपॉर्टेंट गेटवे है, किसके लिए? बिजनेस के लिए। तो यूएसए कभी भी नहीं चाहता कि इस एरिया में उसकी डोमिनेंस कम हो, समझ गए? पूरी दुनिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है रेड सी के बारे में अगर मैं बात करूं तो, ठीक है गाइस। चलिए ये देखिए सऊदी के पास में बॉर्डर, सऊदी की ने सपोर्ट क्यों किया गवर्नमेंट को? क्योंकि हूती रिबेलियन क्या करते हैं, इसके वाले बॉर्डर पे भी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे थे, है ना, इसके वजह से। चलो ये देख सकते हो यहाँ पे आपका सुएज कैनाल है, यहाँ पे गल्फ ऑफ अकाबा है, ये जॉर्डन रिवर है, और ये आपका रेड सी हो गया पूरा, और ये आपका गल्फ ऑफ अडीन हो गया, ये जिबूती और ये आपका, ठीक है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका वाला एरिया है यहाँ पे। <clears throat> चलो आगे बात करते हैं यमन वॉर के बारे में मैंने आपको पूरा समझा दिया है, बाद में पढ़ना चाहो तो पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ठीक है। चलिए यहां पे देख सकते हो ट्रंप ने क्या किया था, अपनी वीटो पावर काम में ली। फिर अभी जनवरी में बाइडेन ने फ्रीज कर दिया हथियारों की जो बेच रहे थे सऊदी अरेबिया को, वो रोक दिया, यूएई को भी रोक दिया हथियारों को। अमेरिकन सपोर्ट जो है सऊदी के इस कोलिशन को मना कर दिया उन्होंने। आगे बात करते हैं पेज नंबर 12 की तरफ चलते हैं। पेज नंबर 12 की बात करें तो यहाँ पे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, एक तो रुपए के बारे में बात करेंगे, इसके अलावा और एक ये वाली न्यूज के बारे में बात करेंगे, ठीक है गाइस। तो एक हमारे यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट न्यूज ये वाली है कि हम लोग होस्ट करने वाले हैं कुछ एक टूर्नामेंट, वो आपको पता होने चाहिए। जैसे कि दोस्तों अंडर 18 का सैफ टूर्नामेंट है जो कि हम लोग होस्ट करेंगे, अंडर 19 का भी चैंपियनशिप 2022 में हम लोग होस्ट करेंगे। तो AFC women world cup, जो एशियन कप अभी हमने एशियन कप करवाया था ना कुछ टाइम पहले जनवरी फेब में, इसके अलावा दो और इंटरनेशनल टूर्नामेंट फुटबॉल के हम लोग होस्ट करने वाले हैं। एक तो सैफ का अंडर 18 वुमेन चैंपियनशिप है 2022 में, और उसके अलावा सैफ का ही अंडर 19 चैंपियनशिप है। समझ गए मेरी बात? तो ये सैफ वाला जो टूर्नामेंट होते हैं कोई बड़े टूर्नामेंट नहीं है, South Asian football association, South Asian federation है ये। तो हमारे हमारे और हमारे आसपास के छोटे मोटे देश है ये आपस में खेलते हैं और हम इसके अंदर चैंपियन है। चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर तेरह। दोस्तों पेज नंबर तेरह की बात की जाए तो यहाँ पे वुमेन वर्ल्ड कप के बारे में बात करेंगे। आपको मालूम होगा कि दोस्तों अभी मार्च के अंदर दो तीन महीने बाद में आ, महिलाओं का वर्ल्ड कप है क्रिकेट का जो कि स्टार्ट होने वाला है। और ये कौन सा है? ये ओडीआई वर्ल्ड कप है, women one day international world cup है जो कि न्यूजीलैंड के अंदर है, जो कि दोस्तों करवाया जाना है। यहाँ पे पहला मैच हमारा पाकिस्तान के साथ में है और ये पूरा शेड्यूल है जो कि यहाँ पे दिया गया है। समझ गए? देखो क्रिकेट के अंदर जो पुरुष क्रिकेट में है उसके अंदर तो क्रिकेट में हमने दो बार ओडीआई वर्ल्ड कप जीते हुए 83 के अंदर 2011 में। महिलाओं के अंदर लेकिन हम आज तक भी दोस्तों वर्ल्ड कप है जो कि नहीं जीत पाए, तो इस बार ये चैलेंजिंग होगा जीतने के लिए। लास्ट टाइम हम लोग फाइनल में पहुंचे थे लेकिन इंग्लैंड से हार गए थे, इंग्लैंड के अंदर ही, तो सेमी हमने जो है वो रनर अप रहे थे, लेकिन इस बार जीतने की कोशिश होगी।
आप एक इंटरेस्टिंग बात पता है क्या है कि जो मेन वर्ल्ड कप है क्रिकेट के वो तो 75 में स्टार्ट हुए थे, लेकिन जो वुमेन क्रिकेट वर्ल्ड कप है वो दोस्तों 73 में स्टार्ट हो गया था, यानी कि पहले ही स्टार्ट हो गया था women cricket world cup. England में करवाया गया, लास्ट एडिशन भी इंग्लैंड में ही था 2017 में, अभी 22 में करवा रहे हैं न्यूजीलैंड में। चार बार दोस्तों इंग्लैंड ने इस टूर्नामेंट को जीता है। पुरुषों के अंदर तो ओडीआई में नहीं जीत पाया, मतलब अभी रिसेंटली जीता है उसने लास्ट टाइम, लेकिन ठीक है, लेकिन आ, महिलाओं में चार बार जीत चुका है, लास्ट टाइम भी ये जीता है। ऑस्ट्रेलिया छह बार जीत चुका है, मतलब ग्यारह बार ये टूर्नामेंट हुआ है, चार बार इंग्लैंड जीता है, छह बार ऑस्ट्रेलिया और एक बार न्यूजीलैंड। बाकी किसी भी टीम ने आज तक ये टूर्नामेंट नहीं जीता है। समझ गए मेरी बात। सबसे ज्यादा रन यहाँ पे हॉकले करके एक न्यूजीलैंड के प्लेयर है डबी, उसने बनाए, मोस्ट विकेट भी ऑस्ट्रेलियन है, फुलटॉन उसने लिए हैं। ये देख सकते हो, हमने इसको टूर्नामेंट को दो बार होस्ट किया है, एक तो 1978 में होस्ट किया और एक 1997 में हमने इसको होस्ट किया है। सोचिए 1978 में होस्ट करना कितनी बड़ी बात थी। ओके चलिए, तो ये देखिए सारे के सारे विनर्स हैं, ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड ही है। 2013 में भी होस्ट किया है हमने इस टूर्नामेंट को, है ना। और हम लोग एक बार दो बार इसमें रनर अप रहे। एक बार हम लोग इसमें रनर अप रहे 2005 के अंदर, जब साउथ अफ्रीका में ये टूर्नामेंट करवाया गया, न्यूजीलैंड ने जीता था, ऑस्ट्रेलिया ने इसको जीता था। और एक बार हम लोग रनर अप रहे अभी इंग्लैंड के अंदर, लंदन में हुआ था, इंग्लैंड ने टूर्नामेंट जीत लिया था। समझ गए। तो ये दो बातें भी आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। ऑल राइट, आगे बात करते हैं। कैबिनेट ने क्लियर कर दिया है 1300 करोड़ रुपए की स्कीम रुपे और भीम को प्रमोट करने के लिए। आपको मालूम है दोस्तों, दो बहुत अच्छे डिजिटल इनिशिएटिव जो लॉन्च हुए हमारे कंट्री में, एक तो रुपे हुआ और एक भीम यूपीआई हुआ है। भीम यूपीआई तो ट्रांजेक्शन करने के काम आता है, रुपे हमारे आ, वीजा कार्ड, आपको मालूम है ना वीजा और मास्टर मास्टरो क्या करते हैं, मास्टर कार्ड और वीजा क्या करते हैं, वो ये बोलते हैं कि आप अगर एचडीएफसी में अकाउंट है और आपको आईसीआईसीआई को पे करना है तो हम एक मीडिएटर का मीडिएटर का रोल प्ले करेंगे और आपका पैसा ट्रांसफर कर देंगे। समझ गए मेरी बात। उसका कुछ चार्ज है जो कि हम लोग लेंगे। अब ये दोनों बाहर की कंपनी है, बहुत फेमस भी है, पूरी दुनिया में काम में आती है, काम करती है, इंडिया में भी करती थी। तो फिर हमने क्या किया, हमने खुद ने सोचा कि इंडिया के लिए तो हम खुद का ही एक रुपए कार्ड लॉन्च कर देते हैं ताकि हमारा डाटा भी क्रेडिट कार्ड का बाहर ना जाए, डेबिट कार्ड का, और साथ में जो चार्जेस लेते हैं हम लोग विदेशी कंपनी को, खुद की कंपनी को दे। तो इसलिए हमने रुपे कार्ड है जो कि लॉन्च किया। तो इंडिया में रुपे कार्ड आप देखोगे आज के टाइम पे पीएनबी, एसबीआई ये सब रुपे कार्ड बनाने लग गए, क्योंकि ये हमारे खुद का ही डोमेस्टिक है, लेकिन ये फॉरेन में काम नहीं करता रुपे, है ना, ठीक है, वहां पे लेने के लिए मना कर देंगे। तो इसको प्रमोट करने के लिए 1300 करोड़ रुपए का बजट है जो कि सरकार के द्वारा जारी किया गया है। समझ गए मेरी बात। आप यहां पे देख सकते हैं भूटान और सिंगापुर के अंदर भी दोस्तों यूपीआई ट्रांजैक्शन है जो कि होने स्टार्ट हो गए हैं। इसके अलावा रुपे कार्ड जो है वो भी भूटान में लॉन्च हो चुका है, वहां पे भी काम में लिया जाएगा, ठीक है। भीम का बात करें तो Bharat interface for money unified payment interface, Bhim UPI, ये फुल फॉर्म याद करिएगा, आता है पेपर में, ठीक है। एक बहुत ही इनिशिएटिव है फास्ट, सिक्योर और रिलायबल कैशलेस पेमेंट करने की, यूपीआई के बेस के ऊपर ये काम करता है। चलिए ठीक है गाइज, देखिए रुपे कार्ड की बात करें तो डोमेस्टिक डेबिट और क्रेडिट कार्ड पेमेंट नेटवर्क है, है ना। और ये भी Singapore, Bhutan, UAE, Bahrain, Saudi Arabia आसपास के देशों में तो रुपे कार्ड काम में लेना हो गया है, पांच छह सालों के अंदर बाकी देशों में भी आ जाएगा ये। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों, तो टाइम मैगजीन के पीछे फुटपाथ पे ही चलते हुए दोस्तों फाइनेंशियल टाइम ने भी दोस्तों यहाँ पे एलन मस्क को, जो कि सीईओ है टेस्ला के, पर्सन ऑफ द ईयर है, जो कि यहाँ पे घोषित किया है। ये एक एकमात्र ऐसा आदमी जिसने इलेक्ट्रिक व्हीकल की पूरी दुनिया ही बदल दी है, है ना। पहले सब लोग बोलते थे कौन लेगा इलेक्ट्रिक व्हीकल, ये वो, पूरी दुनिया इलेक्ट्रिक के पीछे भाग रही है। <laughs> ओके, तो इसीलिए दोस्तों यंग कंज्यूमर और लेगेसी ऑटोमेकर को शिफ्ट करने के लिए ईवी में आ, इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और वन ट्रिलियन वैल्यूएशन टेस्ला की हो चुकी है, फोर्ड मोटर, जनरल मोटर, इन सबको पीछे कर दिया है। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों, आ, ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज है। पिछले अगर मैं पांच सालों में बात करूं, सबसे ज्यादा कौन सी कंपनी ने वेल्थ क्रिएशन किया है अपने स्टेक होल्डर्स के लिए, तो उसके अंदर दोस्तों सबसे ऊपर है आपके अडानी ट्रांसमिशन। 93% दोस्तों ग्रोथ है जो कि अडानी ने दी है। अगर किसी ने एक लाख रुपए लगाया होता तो 93% उसको बेनिफिट है जो कि होता, ठीक है, एनुअली। ओके, एनुअली बात कर रहा हूं, एनुअल बेनिफिट। दीपक नाइट्रेट करके, फिर अडानी, फिर टेस्ला, रुचि सोया दोस्तों जो कि एक तरीके से आ, कर्जे में डूबी हुई कंपनी थी, उसको पहले तो आ, पतंजलि ने उसको राइट राइट ऑफ करवाया उसका लोन, उसके बाद खरीद लिया, उसके बाद वो कंपनी के शेयर ऊपर बढ़ गए। इसके अलावा इसके अंदर दोस्तों रिलायंस भी है, है ना, उसके अंदर रिलायंस, अडानी ट्रांसमिशन और अडानी एंटरप्राइज, ये तीन है जिसने सबसे ज्यादा वेल्थ क्रिएशन है जो कि लोगों के लिए करी है। ओके गाइस, चलिए एक बात हमेशा ध्यान रखना, कभी भी जॉब करो तो ऑलवेज ऑलवेज इन्वेस्ट 25% of your salary और whatever income you are earning into the stock market और into the SIP, anywhere you want to invest. ठीक है, मैं हमेशा आपको एक बात बोलता हूं, you will always become a rich by investing not by earning. ठीक है ना, तो ये आदत जो है अभी से डालने की चालू करना। जब आप पहली बार जॉब करना स्टार्ट करें, थोड़ा थोड़ा पैसा कहीं पर भी जो भी आपको लगे फ्यूचरिस्टिक कंपनी है, आने वाले टाइम पे आगे बढ़ेगी, इसका विजन बहुत अच्छा है, काम करने वाले जो इसके कोफाउंडर्स है बहुत ही ज़बरदस्त है, उस कंपनी पे आप इन्वेस्ट करके आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है गाइज, आपको एक इंसिडेंट बताता हूं। आपको एक बार क्या हुआ था कि फेसबुक का जब नया नया फेसबुक स्टार्ट हुआ था ना, मैंने शायद पहले भी आपको बताया था, तो फेसबुक कंपनी जो है उसने छोटा सा ऑफिस बनाया था और वहां पे पेंट करवाया था, है ना, इंटीरियर करवाया था, इंटीरियर करवाया, पेंट करवाया था। तो जुकरबर्ग ने उस आदमी को बोला कि दस हज़ार डॉलर आपका अमाउंट हो रहा है, तो मैं आपको दस हज़ार डॉलर चाहिए कि या फिर आपको मैं मेरी कंपनी के दस हज़ार डॉलर के शेयर दे देता हूं मैं आपको, ठीक है। वो जो पेंटर था, आर्किटेक्ट था, वो दोस्तों ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन उसको ये बात समझ आ गई थी कि ये लड़का जो है वो बहुत तेज़ है और ये कंपनी को बहुत ऊपर लेके जाएगा। तो उसने बोला मुझे पैसा नहीं चाहिए, मुझे दस हज़ार डॉलर के शेयर दे दो, समझ गए। तो दस हज़ार डॉलर के उस ज़माने में उसने शेयर ले लिए थे, आज वो मिलेनियर है वो, ठीक है। चलिए, तो ये होता है विजन, जब आप सोचते हो कि ये कंपनी आगे जाएगी, ठीक है गाइस। चलिए, तो प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन, देखो आरबीआई ने जो है वो पहले क्या होता था कि bank अगर अच्छे से काम नहीं करते थे ना तो उनको पीसीए फ्रेमवर्क में डाल देता था। पीसीए का मतलब होता है प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन, यानी कि आप अच्छा काम नहीं कर रहे हो तो हम आपकी कंपनी को देखेंगे और आपको और पैसा खर्च नहीं करने देंगे और आपको सुधारने का काम करेंगे, जब तक नहीं सुधरोगे तब तक ध्यान रखेंगे, ठीक है गाइस। ओके, तो आरबीआई ने जो है दोस्तों क्या किया, अभी जो पहले तो सिर्फ बैंकों के लिए था, अभी एनबीएफसी को भी इसमें इंक्लूड कर दिया है। जो नॉन banking फाइनेंस कंपनी है ना उनको भी इसमें इंक्लूड कर दिया है, ठीक है गाइस। इनको भी बोल दिया है कि अगर आप अच्छी परफॉर्मेंस नहीं करोगे तो दोस्तों हम क्या करेंगे, आपके ऊपर भी ये पीसीए फ्रेमवर्क लगाएंगे। 1 अक्टूबर 2022 से इसको इंप्लीमेंट करने के लिए बोल दिया है। फाइनेंशियल पोजीशन देखी जाएगी 31 मार्च 2022 के बाद में, ठीक है गाइस। अब इसके अंदर दोस्तों क्या बोला गया है, ये देखिए, आरबीआई के रेगुलेटरी मिनिमम 15%, इसमें तीन टीयर होते हैं, tier 1, threshold 1, threshold 2, threshold 3। तो ये रिस्क के पैरामीटर्स हैं, समझ गए मेरी बात। अगर जो कैपिटल आपने रिस्क के ऊपर लगी हुई है, अगर वो आपकी 12% से 15% के बीच में है तो आप थ्रेशोल्ड वाली लिमिट में हो, तो आपके ऊपर रिस्क 1 के तहत काम किया जाएगा। अगर आपका एनपीए 6 से 9% है, अगर आपने दोस्तों जो पैसा ले रखा है उसका 9 से 12% के बीच में रिस्क है और आपका एनपीए 9 से 12% है तो आप 2 वाली कैटेगरी में, 3 वाली कैटेगरी में 12 से ऊपर है। तो इस तरीके से आपको एनबीएफसी को भी अलग अलग कैटेगरी में जो है वो डाला जाएगा according to the situation. Regulatory RBI बोलता है कि आपका जो कैश, जो आपका पैसा है, capital to risk weightage asset, CRAR का मतलब होता है कैपिटल टू रिस्क असेट। तो कितना कैपिटल आपका रिस्क के ऊपर है, अगर आपका 15% है, ठीक है, मिनिमम मिनिमम ये 15% का है, और 10% है tier 1 capital ratio, tier 1 cities में आपका पैसा जाना चाहिए, और एनपीए जो है वो आपका मिनिमम से मिनिमम होना चाहिए। तो ये क्राइटेरिया इन्होंने सेट कर रखा है मतलब, ठीक है गाइस। चलिए, ओके, कि आपके जो कैपिटल है उसका असेट आपके पास में कितना है जो आपके लॉस में होने वाला है। तो मिनिमम 15% तो आपके पास होना ही चाहिए, जो कि किसी भी पैसा जो आपका गया है ना उसका असेट आपके पास, ताकि आप उसको पैसे को रिकवर कर सको। समझ गए? तो ये क्राइटेरिया है जो कि रिस्क 1, रिस्क 2, रिस्क 3 के अंदर है, जो कि ये लोग डाल देंगे। समझ गए मेरी बात? चलिए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट 6 से 9%, रिस्क 1 12% तक 2, और 12% से ज्यादा हो गए तो आप रिस्क 3 वाली कैटेगरी में डालेंगे। पिछले कुछ टाइम से क्या हो गया, I L N F S, D H F L, S R E I, Reliance Capital, ये सारे के सारे एन बी एफ सीज है दोस्तों जिन्होंने बहुत सारा पैसा डुबो दिया लोगों का, इसीलिए आरबीआई को ये स्टेप है जो कि लेना पड़ा। आगे बात करते हैं Ladakh gets its first FM radio station. तो दोस्तों इतने सालों से आप लोग एफएम रेडियो सुन रहे हो, लेकिन लद्दाख के लोगों को अब जाके पहला एफएम रेडियो स्टेशन है जो कि लेह के अंदर बनाया गया है। ठीक है गाइस, एडवाइजर जो है लद्दाख के नरूला, उनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। 91.1 एफएम है जो कि यहाँ पे फ्रिक्वेंसी के तौर पे काम करेगा 50 किलोमीटर के रेडिएशन के ऊपर। तो एफएम ब्रॉडकास्टिंग क्या होती है? रेडियो ब्रॉडकास्टिंग फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन के तरीके से करी जाती है। इसको एक अमेरिकन इंजीनियर थे एडविन, उनके द्वारा 1933 में इन्वेंट किया गया था। ठीक है, तो एफएम ब्रॉडकास्टिंग जो है वो काफी रेंज तक जो है वो करी जा सकती है, मतलब है ना, जितना हाइट पे आप लगाओगे उतने ज्यादा रेंज है जो कि कवर करेगा। ओके गाइज, आप देखोगे इंडिया में 1977 में स्टार्ट हुई और 2001 के बाद से तो दोस्तों जब प्राइवेटाइजेशन थोड़ा बढ़ा तो फिर ये बहुत ही गोली की स्पीड से आगे बढ़ने लग गए। आज के टाइम पे पहली बार इंडिया में जो सेटअप हुआ था कोडाईकनाल में हुआ था, 100.5 मेगाहर्ट्ज, 200 किलोमीटर का रेडियस वो कवर कर रहा था, दो सौ बाईस सौ मीटर की हाइट के ऊपर था। आज के टाइम पे 369 ऑपरेशनल प्राइवेट रेडियो स्टेशन है जो कि 101 सिटी में काम करते हैं और देश का 52% पॉपुलेशन जो है ना वो रेडियो के अंदर कवर होता है। सबसे बड़ा कवरेज है 52% का। किसी भी माध्यम से आप देश के लोगों तक आज पहुंचना है तो आज भी दोस्तों रेडियो सबसे बड़ा माध्यम माना जाता है। इसीलिए मन की बात है जो कि रेडियो पे मोदी जी करते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। शुरुआत में तो लोगों ने सुना, अब लोगों ने सुनना बंद कर दिया क्योंकि <laughs> अब बातें अलग ही लेवल पे पहुंच गई। पहले ऐसा लगता था कि सब इन, इन, इन इस पर्सन के पास हर चीज की प्रॉब्लम का सोल्यूशन है, अब प्रॉब्लम ही ये बन गए <laughs> तो इसके वजह से काफी प्रॉब्लम हो गई है मतलब। चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जो कि है दोस्तों सुप्रीम कोर्ट को लेकर। सुप्रीम कोर्ट ने इश्यू किया Aadhaar voter card to sex worker. देखिए सुप्रीम कोर्ट ने जो है ऑब्जर्व किया है कि फंडामेंटल राइट जो है ना वो हर एक सिटीजन को मिलने चाहिए। अनडाउटेबली आप सभी को मालूम है, चाहे वो किसी भी कास्ट के हो, किसी भी रिलीजन के हो, किसी भी कैटेगरी से हो। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जितने भी हमारे देश में सेक्स वर्कर है ना उनको कुछ दिनों के अंदर क्या किया जाए, उनको वोटर आईडी मिले, आधार कार्ड मिले और राशन कार्ड मिले। ओके, और इसको कुछ ही हफ्ते के अंदर कंप्लीट करने के लिए बोला गया है, क्योंकि कोविड के अंदर सेक्स वर्कर की भी हालत बहुत ज्यादा खराब है। ओके, उनके भी तो उनको राशन कार्ड हो गए, वोटर आईडी, सारे डॉक्यूमेंटेशन एटलीस्ट उनका पूरा होना चाहिए ताकि वो आगे बढ़ सके, अपने गवर्नमेंट की स्कीम को फायदा में ले सके। तो चार वीक का टाइम है जो कि यहाँ पे दोस्तों दे दिया गया है। ठीक है गाइस, ठीक है, चलिए तो ये बात यहाँ पे बोली गई है। इसके अलावा एक एनजीओ है दोस्तों, दरबार महिला समन्वय समिति, उनके द्वारा ये याचिका है जो कि दायर करी गई थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, ठीक है ना। और सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों ये भी बोला है कि सेक्स वर्कर को जो राशन है वो विथआउट आस्किंग उनके आईडी प्रूफ उनके पास होते नहीं है तो वो अवेलेबल करवाया जाए। आगे बात करते हैं India's WTO dispute over sugar subsidies. देखो क्या है कि डब्ल्यूटीओ के अंदर हम लोग एक केस हार गए है ना, ऑस्ट्रेलिया, ग्वाटेमाला, कई देशों ने जो है वो इंडिया के खिलाफ केस किया था, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, शुगर के एक्सपोर्ट में सब्सिडी है ना वो 10% से ज्यादा है जो कि दे रहे हैं। इसकी वजह से दोस्तों ये केस जो कि फाइल हुआ, हम हार गए, लेकिन अभी भी हमारे पास में आ, जो है इसको आगे ले जाने के लिए एक अपील बॉडी है, ठीक है गाइज। तो अपील बॉडी जो है वहां पे हम लोग अपील करेंगे। डब्ल्यूटीओ की कोई अपील बॉडी नहीं है, लेकिन हाँ हमारे पास अपील करने का मौका है अभी। तो ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, ग्वाटेमाला, इन तीनों ने दोस्तों भारत के खिलाफ केस किया था कि हम लोग क्या कर रहे हैं, चौदह पंद्रह से अट्ठारह उन्नीस के बीच में हमारे एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए जो डोमेस्टिक सब्सिडी है वो दस परसेंट से ज्यादा दे रहे हैं। हाँ, दस परसेंट का परमिट है जो कि ऑलरेडी कर रखा है, लेकिन उससे ज्यादा दे रहे हैं। इसकी वजह से आर्टिकल 2.7.2 बी के तहत दोस्तों ये हुआ है, ठीक है गाइस। अंकिता बोल रही है सर आप भी कभी नहीं बनाते हैं, भूल जाते हैं, करंट अफेयर के नोट्स कैसे बनाएं? हाँ, अंकिता इस वाले वीकेंड के ऊपर मैं आपको ये नोट्स वाला वीडियो बना के दे दूंगा हंड्रेड एंड वन परसेंट, ठीक है। चलिए ठीक है अंकिता, दे दूंगा मैं यार, इस वाले वीक में दे दूंगा, डोंट वरी। चलो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं, ये तो बात हो चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट है जो कि है सोलर हमम को लेकर। ये दोस्तों एक डोमेस्टिकली प्रोड्यूस करे हुए सोलर पैनल्स है जो कि लद्दाख या किसी भी हिली एरिया के अंदर काम आते हैं हीटिंग करने के। तो सोलर हमाम ये locally design branded heating system है दोस्तों, जो कि काफी पॉपुलर हो रहे हैं हमारी पहाड़ी एरिया के अंदर, है ना। ये क्लीन एनर्जी दे रहे हैं घरों के अंदर, माउंटेन एरिया में जहां पे बहुत ठंड पड़ती है उनको गर्म पानी और साथ में फ्यूल वुड और जो भी गर्म चीजें चाहिए वो सब है जो कि अवेलेबल करवा रहे हैं, ठीक है। कार्बन इमिशन में भी मदद मिल रही, कार्बन इमिशन भी कम हो रहा है, जो लकड़ी जलाने वाला काम वो भी कम हो रहा है, फॉरेस्ट भी इससे कंजर्व हो रहे हैं। तो ये देखिए इस तरीके के डोमेस्टिकली प्रोड्यूस है ये, है ना। इनको माउंटेन एरिया के अंदर काफी काम में लिया जा रहा है। 2011 के सेंसस के हिसाब से 85% रूरल हाउस होल्ड इंडिया में आज भी दोस्तों हमारे लकड़ियों के ऊपर, कोयलों के ऊपर डिपेंडेंट है आग के लिए, ठीक है। तो इनको रिप्लेसमेंट है जो कि माना गया है। 16 से 17 घंटे मतलब एनर्जी है जो कि अवेलेबल करवा देते हैं अगर इनको सही तरीके से काम में लिया जाए तो। 2008 के अंदर दोस्तों इसको डेवलप किया गया था सोलर हम्मम को, और उसके बाद से घरों के अंदर जो है इसको काफी काम में लेने लग गए। 1200 सोलर हम्मम सिस्टम है जो कि हिमाचल, लद्दाख और उत्तराखंड के अंदर अभी तक इंस्टॉल कर दिए गए हैं, ठीक है गाइज। चलिए 15 से 18 लीटर जो है बॉइलिंग हॉट वाटर मिल जाता है इसके अंदर 30 से 35 मिनट में, टेम्परेचर उसका काफी बढ़िया होता है। तो ये कुछ बेनिफिट है जो कि इसके बताए गए हैं। ओके, हिमाचल प्रदेश को इस इनोवेशन के लिए दो हज़ार सत्रह, सोलह सत्रह के अंदर सोलर हम्मम का जो है ना ये इनोवेशन के लिए अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। आगे बात करते हैं कुछ शॉर्ट्स को लेकर। एलआईसी ने लॉन्च किया है दोस्तों धन धन रेखा प्लान सेविंग लाइफ इंश्योरेंस। तो धन रेखा ये प्लान है, एक इंश्योरेंस प्लान है जो कि लॉन्च किया गया है आपकी सेविंग को बढ़ाने के लिए एलआईसी के द्वारा, ठीक है। इसके अंदर थर्ड जेंडर भी जो है बेनिफिट है जो कि उठा सकते हैं और ये इसके अंदर बताया गया है। आगे बात करते हैं, चाइना ने दोस्तों श्रीजैन 605 सैटेलाइट है जो कि स्पेस, स्पेस एक्सप्लोरेशन के लिए लॉन्च करी है। तो ये लॉन्ग मार्च फोर बी जो रॉकेट है ना, उनकी मदद से दोस्तों ये सैटेलाइट है श्रीजैन, ये लॉन्च करी गई है, ध्यान रखिएगा। आगे बात करते हैं, डीबीएस bank ने को दो अवार्ड है जो कि मिले बीएफएसआई एक्सीलेंस अवार्ड के अंदर। जो bank ऑफ सिंगापुर है ना, उसके इंडिया प्रेसिडेंट को उनके डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए दो अवार्ड है जो कि यहाँ पे दिए गए हैं। चलिए आगे बात करते हैं, Dubai become the world first government to turn 100% paperless. तो 100% गवर्नमेंट में जो भी काम हो रहे हैं ना वो सारे पेपरलेस हो रहे हैं और यूएई दुबई गवर्नमेंट दुनिया की पहली गवर्नमेंट बन गई है। ये लोग 3 बिलियन दिरहम, साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर जो है वो आ, पैसा बचाएंगे, टाइम भी बचाएंगे डिजिटाइजेशन करने की वजह से। ये सब है जो कि इसके अंदर बताया गया है। दिल्ली पुलिस ने लॉन्च किया है ई लर्निंग प्लेटफॉर्म जिसका नाम है उन्नति। उन्नति के माध्यम से लोगों को अवेयर करना, आगे बढ़ाना, ठीक है, उनको मदद करना स्किल ट्रेनिंग के अंदर, स्कूल ड्रॉप आउट बच्चे को, ये सब काम है जो कि किए जाएंगे। तो ये लॉन्च है जो कि दिल्ली पुलिस के जो कमिश्नर आकाश राकेश अस्थाना, उनके द्वारा ये लॉन्च है जो कि किया गया है। एक युवा स्कीम है, उनके अंडर में उन्नति प्रोग्राम है जो कि लॉन्च किया गया है। इंडियन एयरफोर्स और डीआरडीओ ने दोस्तों एक हेलीकॉप्टर है एसएनटी, उसके द्वारा मिसाइल है जो कि लॉन्च करी है, ठीक है गाइस। सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है indigenously design and develop helicopter, okay, SANT stand off anti tank missile, कहां पे? पोखरण के अंदर है जो कि ये किया गया है। ओके गाइस, रशियन ओरिजिन जो M I thirty five helicopter है ना, उससे ये मिसाइल लॉन्च करी है। तो इंडियन एयरफोर्स और डीआरडीओ दोनों ने मिलकर है जो कि ये टेस्टिंग करी है। ठीक है, आज के दिन के इतिहास की बात करें तो 1971 वॉर के अंत हुआ इंडो पाकिस्तान का। 1773 के अंदर बॉस्टन टी पार्टी है जो कि दोस्तों यहाँ पे हुई, एक बहुत बड़ा मूवमेंट था अमेरिका के अंदर ब्रिटिशर्स के खिलाफ। वोकैबुलरी की बात करें, जियोपार्डाइज का मतलब है किसी चीज को खतरे में डालना, एंडेंजर्ड, पैरल दोनों बहुत अच्छे वर्ड है। सेकंड है इम्प्रोवाइज्ड, जिसका मतलब है जो डिप्राइव्ड होते हैं, जिनको कुछ नहीं मिलता है उनको बोलते हैं। थर्ड है डिमोनाइज, डिमोनाइज का मतलब है आ, कोई भी चीज जो कि बहुत ही आ, खराब होती है, जिसको गलत तौर पे प्रेजेंट किया जाता है उसको बोलते हैं। रेस का मतलब है कोई भी चीज जो कि कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाए, डिमोलिश हो जाए। कॉन्स्पिक्यूअसली का मतलब है कि कोई बहुत ही क्लियरली अगर कोई बात बोलता है उसको कहते हैं। और बेल वेडर का मतलब होता है कि कोई भी ऐसा चीज, कोई भी ऐसा पर्सन जो कि लीड करे उसको बोलते हैं बेल वेदर। ठीक है गाइज, ये था आज का आपका सेशन। इसके अलावा फन फैक्ट की बात करें तो ये फोटो जो आपको नजर आ रही है ना, ये फोटो है दोस्तों 1890 के आसपास की। इसको बोलते हैं वाइब्रेशन थ्योरी। ये वाइब्रेशन थ्योरी पता है किस लिए काम में ली जाती थी? ये काम में ली जाती थी अगर आपको हेडेक हो रहा है तो आपके हेडेक को सही करने के लिए आपके सिर के ऊपर इस तरीके से बर्तन रख के ऐसे मारा जाता था। तो ये वाइब्रेशन थ्योरी थी जो कि किसी जमाने में काम में लिया जाता था, किस लिए? हेडेक को दूर करने के लिए, तब मेडिसिन नहीं हुआ करती थी। ठीक है गाइज, आज के इसके अलावा अगर आपको इंडिया में किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है तो आप B H U ten Unacademy पे रेफरल कोड लेटेस्ट ऑफर के लिए और टेन परसेंट ऑफ के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, अपना गोल सेलेक्ट करना है, प्लस में जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पे बारह या चौबीस मंथ और बी एच यू टेन आप यहाँ पे लगा सकते हैं। ओके, और एक बच्चे के एजुकेशन आप smile for all society dot O R G के वेबसाइट पे जाके पाँच सौ रुपये पर मंथ में एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन से भी दे सकते हैं। तो एक पिज़्ज़ा की कॉस्ट पे एक बच्चा पूरे मंथ एजुकेशन ले सकता है, उसकी पूरी डिटेल आपको मिल जाती है। वॉलंटियर भी आप बन सकते हैं। आज का पहला सवाल है, डैश लद्दाख के गांव में स्थानीय रूप से डिजाइन और ब्रांडेड हीटिंग सिस्टम है जो कि लॉन्च किया गया था। अगला है, पीसीए तब लगाया जाएगा तब शुद्ध गैर निष्पादित परिसंपत्तियां किसके बीच में हो? नॉन परफॉर्मिंग एसेट किसके बीच में होने चाहिए? थर्ड है, गवर्नमेंट कितना पैसा है जो कि सेमीकंडक्टर के मार्केट के लिए पुश कर रही है? यूनेस्को ने दोस्तों सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को इंक्लूड किया, एजेंडा कौन सा ईयर का यहां पे शामिल किया गया है? लास्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करने के लिए कितना फंड है जो कि सरकार के द्वारा अनाउंस किया गया था? तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you, good bye and have a nice day.